हेलो फ्रेंड, नमस्कार दोस्तों, आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आमतौर पर ये देख देख लीजिए, ये खीरे हैं। तो आमतौर पर लोग यह जानते हैं कि खीरे पेट के लिए ठंडक होता है, इससे शरीर को फायदा होता है। लोग यही नहीं जानते कि जो खीरे होते हैं ना, ये कई प्रकार की बीमारी को ठीक करते हैं, औषधि के रूप में इसका प्रयोग करते हैं। खीरा पचने में काफ़ी जल्दी होता है, पित्त को शांत करता है, वात को बढ़ा है तो इसे रोकते हैं, मूत्र रोग में इसका प्रयोग होते हैं, या मोटापा को कम करते हैं, पीलिया जैसे भयानक बीमारी को ठीक करने का काम करते हैं, पथरी को गला करके बाहर कर देते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, हमारे चैनल का मकसद यूट्यूब से पैसा कमाना नहीं है, बल्कि हम अपने चैनल के माध्यम से आप सभी तक आयुर्वेद की जानकारी पहुंचाने की कोशिश करते हैं, ताकि हम सब लोग हमेशा स्वस्थ रह सके। बड़ा दुर्भाग्य की बात है कि भारत भूमि से आयुर्वेद की जानकारी 90% समाप्त हो चुकी है। लोगों को अब आयुर्वेद दवा के ऊपर विश्वास नहीं रहे, लोग आयुर्वेद से घृणा करते हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं होता दोस्तों आयुर्वेद में ही जीवन छुपा है। हम अपने चैनल के माध्यम से भारत की हर कस्बे में, हर गाँव में, हर शहरों में आयुर्वेद की जानकारी को फैलाना चाहते हैं, जिसमें हमें दोस्तों आप लोगों की जरूरत पड़ेगी। तो आप हमारी बिल्कुल ही दोस्तों सहायता करना, इस वीडियो को लाइक करना, अपने मित्रों में शेयर करना। मित्रों, हम उन लोगों को बताना चाहते हैं जो डॉक्टरों को मोटी रकम देते हैं ना, आयुर्वेद से घृणा करते हैं। मित्रों, आयुर्वेद की जानकारी भारत से ही शुरू हुआ है और भारत में ही समाप्त हो रहे हैं, बड़ा दुर्भाग्य की बात है। मित्रों, आप चाहते हैं तो छोटे छोटे परेशानी को घरेलू नुस्खे से आयुर्वेदिक दवा से समाप्त कर सकते हैं, इसके लिए डॉक्टरों को मोटी रकम देने की जरूरत नहीं है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है दोस्तों, तो subscribe जरूर कर लेना, हमारे सपोर्ट जरूर करना। चलिए विस्तार से जानते हैं खीरे के फायदे के बारे में। इसे खीरे के नाम से जानते हैं, कई जगह इसे कंकड़ी भी कहा जाता है। अलग अलग जगहों में, अलग अलग राज्यों में अलग अलग नाम से जानते हैं। कई जगह जैसे उड़िया में कनकाई के नाम से जानते हैं, और गुजराती में इसे काकरी के नाम से जाना जाता है, तमिल में इसे पिंगा पिंगले के नाम से जानते हैं, ठीक है, तेलुगु में डोसा काय के नाम से जानते हैं, नेपाली में काकरो के नाम से जाना जाता है। आप कौन सी राज्य से हमारे वीडियो को देख रहे हैं और आपके यहाँ से किस नाम से जाना जाता है, हमें ज़रूर बताना। सबसे पहले दोस्तों औषधि गुणों की इसके बात करूँ तो खीरे को अगर पीस करके आंखों के बाहर चारों तरफ लेप लगाया जाए तो अगर आपकी आंखों में काले धब्बे आ गए उसे दूर करने का काम करते हैं। ब्यूटी पार्लर में आज भी यह प्रयोग कराया जाता है। गले के रोग में मित्रों खीरे के पत्ते का काढ़ा बना करके 10 से 20 ml काढ़े में अगर आधा ग्राम जीरा का चूर्ण मिला करके सेवन किया जाए तो गले के रोग समाप्त हो जाते हैं। पेशाब करने में तकलीफ होने पर भोजन में खीरे का सेवन करना चाहिए, इससे काफ़ी लाभ मिलता है। खीरे के 2 से 4 ग्राम बीजों को दही के साथ नियमित सेवन करने से पथरी घुल करके निकल जाते हैं। और खीरे को पीस करके पूरे चेहरे पर, आंख तथा गले पर लगाने से लगभग 30 मिनट तक इस प्रकार से लगा करके सूखे रखने से, छोड़ देने से मुहासे जो हमारे चेहरे पे आ जाते हैं, पिंपल्स मुहासे, वो जल्द ठीक हो जाते हैं। खीरे को पीस करके उसमें थोड़ा सा नमक मिला करके घाव के सूजन पर या ऊपर लेप करने से सूजन कम हो जाते हैं। मित्रों, साथ ही साथ दोस्तों, खीरे के गूदे को पीस करके पैर के तलवे पर मालिश करने से नींद न आने की परेशानी समाप्त हो जाते हैं। दोस्तों, हम जिन पेड़ पौधे को साधारण से समझते हैं उसमें कुट कुट करके औषधि गुण छुपा होता है, बस थोड़ा बहुत हमें इनके औषधि गुणों को पहचानना आना चाहिए। तो आज की यह जानकारी आपको कैसा लगे मित्रों, हमें ज़रूर बताना। आशा करता हूँ कि आज के द्वारा मेरे मेरे द्वारा बताया गया यह छोटे से जानकारी आपको जरूर पसंद आया होगा। I hope कि इस वीडियो को आप लाइक करेंगे, अपने मित्रों में शेयर करेंगे। तो आज की जानकारी यहीं पर समाप्त करते हैं। हम फिर जल्द जुड़ते हैं आप सभी से किसी नए और फ्रेश जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।